इसे अच्छूते नहीं है, डिप्रेशन, मदरास में कई लोग अपने डिप्रेशन हो गया, किस बात का डिप्रेशन? मेरे शिष्य तो नहीं थे, कई भगत भगत थे, धार्मिक लोग थे, सभी संप्रदयों के थे, ऐसा है बबाबा, ऐसा है, मैं कया धर्मात्मा तो हो, तुम लोग श्रधा तो है, लेकिन तुमारे जीवन में जो धर्म का सत्य-ट्व होना चाहिए, चेतनत तो होना चाहिए, आ आटाटेक नहीं होना चाहिए, हाय बीपी नहीं होनी चाहिए, लो बीपी नहीं होनी चाहिए, शनी चरकागरा हमारे शिश्य भक्त के उपर नहीं आता शनी रेवदा, है तो राजी होके चला जाता है, आटाटेक नहीं होता, जोंडस नहीं होता, है तो भाग जाता है, खाली पूजी जो कहते हूं उस चीज का भाइदा उठाए हो गया स्वधर्म, क्या कठिन है। इस्त्री का स्वधर्म है पति के लिए अगर भोजन मनाती तो उनका सीजन के नुकूल स्वास्त्य का ख्याल रखकर भोजन बनाए। और उनके भोजन परोष्ते समय चिंता की बात ना कह। और पुरुश का स्वधर्म है कि स्थ्री की शील, संतोष, अरुसकी स्वास्त्य की रक्ष्व, मांशिक और बाँदिक विकास। ऐसे ही बच्चे का स्वधर्म है, metabolism के मार के आग्या पाले रमभाप का स्वधर्म है, ¬च्चे का सर्वांगी भी कास जाये। अपना-पना स्वधर्म है, वहवारिक और तात्वी का स्वधर्म। दोनों से समाज का, देश का, राष्ट का, मानवता का मंगल है। मुसल्मानों का भी मंगल है, हिंदूं का, हिसायों का, पार्षियों का. मैंने कभी नहीं चाहा कि किसी मुसल्मान का नुकसान हूँ. और मुसल्मान भी नहीं चाहते कि बापुजी का नुकसान हूँ. मैंने फाकीर शर्मद की कथा कई मुसल्मान सादक सुनकर दंग रह जाते बक्तु भीबी की और बावा भरिद की कथा कहता हूं तो बोलते हैं बावा इतना तो हम भी नहीं जानते थे नहीं जानते थे लेकिन मेरा तो स्वाधर मैंने तुमारे यकीन को बढ़ाऊ้ं और यकीन जहां से उत्पन होता है और यकीन जहां से फल देता है उस अल्ला ताला और ईश्वर में तुम्हें विश्ञंती मिले यह तो मेरा अपना करत बह अर अंगा बाद से कहीं कहीं इहदराबाद से मुसलमान बाई आए। बड़ी सुफी बाई जैसी थी बोले मुझे मुझे इश्क इलाही इश्क मिजाजी बाबा मुझे इश्क मिलेगा मैं क्या क्यों नहीं मिलेगा बोले मैं दिक्षा ले रही थी तो मैं जिस फखेर को मानती थी वो इस जहान में उनका शरे नहीं लेकिन उन्होंने मुझे स्वप्ने में प्रणा कही कि मैं बाबा आज मैंने आपसे दिक्षा ली आप दिक्षा दे रह थे वो बोलते बोलते माई मधुर आस्वों से रोती हुई दिखेगी मूर्खों को मैंने तो देखा उसके नेत्रों से पवित्र यकीन की प्रेम की गंगा बारी वो मुसल्मान भाई बुले बाबा आपके संग मेरे वो फकीर जिनको मैं मानती थी मैंने देखे आस रहे थे जहां शिष्चने स्वधर्म पाला तो फकीर अपना धर्म पालते शिष्च को दिदार कराने में वे मुसल्मान फकीर भी पीछे नहीं मुड़े चाय बाहर का मुसल्मानी चोलाओ, हिंदू चोलाओ, इसाय पार्शी चोलाओ आप स्वधर्म पालो, बस मनाव मानाव से वेर नहीं टिकेगा, मानाव मानाव से नफरत नहीं टिकेगी, मानाव मानाव की आनी नहीं कर पाएंगे मानाव मानाव कंदे से कंधा मिलाकर प्रकरती पर विजे पाने में सफल हो जाएगा अब प्रकरति की चीजों के प्रलोबन से बच गया तो पिर परमात्मों की प्राप्ति तो यूँ हो जाएगे अब तुम बैठे हो इतना हित्मिनान से तुम्हें एक बात और कह देता हूँ स्वाखी पर में पाना होता है, पर में जाना होता है, पर में परवश्ता होती है, ठीक है? कुछ होता है, बनाना, संसारी काम धंदे में नफा भी होता है, नुक्सान भी होता है, लेकिन स्वा को पाने में नुक्सान तो होता ही नहीं है, नफा ही नफा है, स्वा सदा है, पर कभी है, कभी नहीं है, और पर की उत्पत्ती है, पर की स्थिति और पर का नाश है, स्वा की उत्पत्ती नहीं है, ठाप्यन जाए, गुर्वानी कहते हैं, कितान होई, बनाने से उत्ता नहीं, था प्यन जाई कितन होई आपे आप निरंजन सोई जिन से व्यातिन पाया मान नानक गावे गुण निधान। तो स्वा की महिमा में गरीमा में अस्वा के सामत्य जगाने में जो करम है वो स्वधर्म है। और स्वा को पीठ दे कर परिशनी के तर्ब ले जाने वाले जो करम है वो परदर्म है। आप ग्रस्ती जीवन जीते हैं, तो रात को 10, 10, 11 तक सो जाएं, यह आपका स्वास्थ्य का स्वधर्म हो गया। देर रात तक रोक और पोप म्यूजिक से नाचते, कुदते रहते, अपनी निन बिगारते, स्वास्थ्य और पड़ोसी की निन खराब करते हैं, यह परधर्म हो गया। क्या ख्याल है। आप खाते हैं, 15 दिन खाते हैं, 300 दिन खाते रहें, तो शरीर के मशिनरी खराब हो जाएगे। पंदरा दिन में एक दिन आप रोजा रख लीजिये, उपवास रख लीजिये, काधशी रख लीजिये, यह आपने शरीर का स्वाधर्म निभाया। शरीर के प्रतिया आप वफादार रहे पेट और ये वो रक्तवाहिनियों के तरफ आपने स्वधर्म निभाने में साथ दिया आप स्वस्त रहेंगे तो शरीर को स्वधर्म निभाने में साथ दो, मन को स्वधर्म निभाने में साथ दो, बुद्धी को स्वधर्म निभाने में साथ दो और आप स्वधर्म में विश्रांति पालो, आपके दोनों आथ में लड़ो शरिर्पी श्वस्त मन भी प्रसन बुद्धी में बुद्धी दाता चम-चम-चम के देर कहा है पर में तो पैदा किया जाता है और परकितो परादिनता है स्वतो सदा है आदि सत जुगात सत अभी सत वसे भी सत देरी किस बात की परमात्मा सदा है सदा है वो अभी भी है सर्वत रहे वो यहां भी है सब में है तो हम में भी है जब परमात्मा भी है हम भी है तो देरी किस बात की देरी तो परमे होगी भया बिछोड़ा तो परमे होगा आप बड़ा बाप हो गहाँ मेरी पोत्यामी बहुत है, दोत्यामी बहुत है, एक मा के दस बच्चे, तो क्या एक एक बच्चे का मा का दस्वा दस्वा हैसा है, कि सब बच्चों की मा पूरे की पूरी है, मेरी मा के हम पांच-छे बच्चे थे, तो क्या छट्वाइसा मेरी मा मेरी थी, कि पूरी की पूरी मेरे बड़े भाई के माँ भी उसके लिए पूरी की पूरी और मेरे लिए भी पूरी और मेरी बहन के लिए भी पूरी और मेरे दूसरे भाई के लिए भी पूरी और दूसरी बहन के लिए भी पूरी की पूरी